दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hyundai की i20 diesel, जिसका ये स्पोर्ट्स वेरिएंट है। तो ये वीडियो आपके काम का हो सकता है अगर आप जानना चाहते हैं कि i20 स्पोर्ट्स में क्या कुछ खास है, कौन-कौन से फीचर ऑफर किए जाते हैं और क्या कुछ एक्सेसरीज वगैरह आपको मिल जाती हैं। इस वीडियो में हम कंप्लीट एक ओवरव्यू करेंगे एक्सटीरियर और इंटीरियर का, और जो बेसिक डिटेल्स हैं हर एक चीज़ जो हम इसमें कवर करने वाले वीडियो में। तो भैया कोई ड्राइव इंप्रेशन वगैरह हम नहीं कर रहे हैं, बस ये वीडियो आपका तभी काम का हो सकता है अगर आप जानना चाहते हैं कि क्या कुछ इस गाड़ी में हमें खास ऑफर किया जाता है पूरा डिटेल में। जो बाकी भैया रिव्यूज़ हैं दुनिया जहान के i20 के आपके पड़े हुए हैं, आप उनको देख सकते हो, लेकिन basic part to part detail के लिए आप इस वीडियो में बने रह सकते हैं। चलो जी शुरुआत कर लेते हैं वीडियो की। और सबसे पहले शुरुआत की जाए तो भैया बिना चाबी तो बात हो ही नहीं सकती। ये चाबी है, ये स्पोर्ट्स वेरिएंट है, तो भैया इसमें पुश बटन स्टार्ट आपको नहीं मिलता है और चाबी पे तीन फंक्शन मिल जाते हैं और इस तरीके की जो मैनुअल की है वो आपको देखने को मिल जाती है। Hyundai का लोगो है और थोड़ी भैया सॉलिड सी की है, एक क्रेटा वगैरह में भी आपको ऐसी ही की देखने को मिलती है। और जो ये लुक है मेरे को इस गाड़ी का सबसे अच्छा लगता है। अब चलिए ज़रा पास जाके भी देख लेते हैं क्या कुछ खास इस गाड़ी में है। फ्रंट साइड में बात करें तो Hyundai के लोगों के अलावा एक नंबर प्लेट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जो कि बीच में आ, जो जाली जिसको बोल सकता हूँ मैं, उसके बीच में जो है लगी हुई है, इंस्टॉल्ड है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फिनिशिंग है काफ़ी अच्छी है और जो मैश जो बना हुआ है ना वो भी एकदम लीनियर सा नहीं है, थोड़ा आगे पीछे तो काफ़ी अच्छा लगता है। लाइट असेंबली आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको हेलोजन बल्ब भी मिलते हैं और नीचे की साइड यहाँ पे देखेंगे कि L E D D R L मिल जाते हैं आपको, साथ में प्रोजेक्टर जो है हेडलैम्प मिल जाते हैं, बेसिकली फोग लैम्प मिल जाते हैं, जिनका थ्रो जो है काफ़ी अच्छा है। और रात को अगर आप ड्राइव करते हो तो अभी भैया सर्दियों का टाइम आ गया है, मैंने इसको ड्राइव करके भी देखा और काफ़ी अच्छा थ्रो जो है इस गाड़ी का हेडलाइट का है। और दोस्तों एज यूजुअल यहाँ पे एक स्विच दिया गया है जिसके पुल करके आप जो है बोनट या फिर इंजन बे को ओपन कर सकते हैं। मैं आपको ये भी दिखाऊंगा कि अगर वो उस बटन को पुल करते हो तो कितनी इंजन बे ओपन होती है वो आप देख सकते हैं। इतना कि ये जो बोनट है ऊपर की साइड निकल जाता है, उसके बाद आपको थोड़ा सा अंदर की साइड हाथ डाल के इसको साइड में प्रेस करके इस पार्ट को जो है बेसिकली बोनट को आप ऊपर उठा सकते हैं। भैया काफ़ी भारी है, मतलब पुरानी वाली i20 से मुझे थोड़ा सा ये भारी लगा, बाकी भैया आप बता सकते हैं कमेंट करके। इंजन भी है नीट एंड क्लीन, काफ़ी साफ़ सुथरी और Hyundai जो बेसिक इन चीज़ों का ध्यान रखती है कि ताकि एटलीस्ट ये भी एकदम भरा भरा है तो उसको भी साफ़ सुथरा दिखाया जाए। तो सबसे पहले काम कर लेते हैं, पंद्रह सीसी के इस इंजन की ज़रा आवाज़ सुन लेते हैं। चार सिलेंडर का ये इंजन है और स्टार्ट होता है तो कैसी आवाज़ आएगी वो भी मैं आपको सुना देता हूँ। तो दोस्तों आपने आवाज़ सुन ली होगी और बट ये बता दूँ बिना इंसुलेशन के होते हुए भी एक जो गाड़ी की इंजन की आवाज़ है वो अंदर नहीं जाती है और काफ़ी साइलेंट सा जो है डीजल इंजन लगता है। मतलब मारुति के जैसे पेट्रोल इंजन होते हैं वैसी वैसी फीलिंग आती है। टायर्स की अगर बात की जाए तो 16 इंच के टायर मिलते हैं 195 की प्रोफाइल है, R one ninety five fifteen R sixteen tyre है यहाँ पे। जो भैया डिग्गी में एक्स्ट्रा जो एडिशनल टायर मिलता है फिफ्थ वाला, वो आपको 185 और 15 इंच का मिल जाता है, बाकी सारे यहाँ पे 16 इंच के मिलते हैं। और एक चीज़ मैं बता दूँ दोस्तों, जो मेरे को, मैं सच में मतलब पहचान नहीं पाया था कि भैया ये अलॉय व्हील नहीं है, ये व्हील कप्स हैं और जो नीचे है बेसिकली वो पुराने जो होते हैं ना वही सिस्टम लगा हुआ है, कोई अलॉय वगैरह इसमें नहीं लगे हैं। लेकिन इतनी सफाई से जो इसको है फिट किया गया है या फिर डिज़ाइन किया गया है कि एकदम बिल्कुल ये अलॉय जैसे ही लगते हैं, अलॉय जो ना होते हुए भी अलॉय लगते हैं। यहाँ पे साइड इंडिकेटर मिल जाते हैं मिरर में और बाकी भैया ऑटो फोल्डेबल है, कोई दिक्कत नहीं है। साइड प्रोफाइल आपने ज़रा मैं थोड़ा दूर जाके आपको दिखा देता हूँ। मुझे बेसिकली जो इसकी साइड प्रोफाइल है वो ज़्यादा अच्छी लगी, बैक से इतनी कुछ खास अच्छी नहीं लगी और फ्रंट से भी कुछ इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी क्योंकि वरना वाली फील आती है, कुछ अलग सा आई ट्वेंटी में नहीं लगता है। बाकी भी ये सबका अपना अपना ओपिनियन है। आपको आई ट्वेंटी जो है कैसी लगती है, ये वाली जनरेशन जो है देखने में कैसे लगती है, कमेंट करके ज़रूर बताना। चलिए अब जब व्यू की बात हो रही तो बैक साइड से भी मैं दिखा देता हूँ। थोड़ा सा एक चीज़ और भी बता दूंगा इस साइड में कि यहाँ पे एक जो इस स्पोर्ट्स वेरिएंट में जो आपको क्रोम फिनिश है, जो ये क्रोम वाली लाइन है जो आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ से स्टार्ट होके पूरे गाड़ी के दूसरे पार्ट तक जाती है, वो आपको मिल जाती है। एक्सेसरीज़ का पार्ट मैं कह सकता हूँ इसको कि जो स्पोर्ट्स मॉडल में एस्टा में भी आती है ये। और Hyundai का लोगो यहाँ पे आई ट्वेंटी लिखा हुआ इस साइड आपको स्पोर्ट्स जो है मेंशन किया गया है। नंबर प्लेट के नीचे की साइड अगर मैं आपको यहाँ दिखाऊँ तो यहाँ पे जो है कैमरा फिट किया गया है, जिसकी क्लियरिटी कैसी है वो भी मैं आपको वीडियो में आगे चल के जब इंफोटेनमेंट सिस्टम की बात की जाएगी तब मैं आपको दिखा दूँगा कैसी क्लियरिटी, ताकि आपको आइडिया लग पाए। और लेकिन आफ्टर मार्केट के जो कैमरा होते हैं around two three pixel mega pixel वाले, वैसी वैसी सी क्वालिटी है, लेकिन आजकल मार्केट में इससे भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी वाले आते हैं, लेकिन भैया कंपनी फिटेड मिल जाए उसके जैसा कोई बात तो नहीं हो सकती। यहाँ पे आप देख सकते हैं आई ट्वेंटी लाइट के अंदर जो है लिखा हुआ है। बाकी इस साइड आप देख सकते हैं रियर साइड में यहाँ पे आपको हीटर मिल जाते हैं और ऊपर जो है यहाँ पे ब्रेक लाइट और साथ में शार्क फिन एंटीना जो है आपको यहाँ पे मिल जाता है और काफ़ी दिखने में अच्छा लग रहा है, कोई इसमें शिकायत का मौका तो भैया Hyundai ने नहीं दिया है। अब टेलगेट को ओपन कर लेते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। बूट स्पेस जो है अगर उसकी बात की जाए ज़्यादा कुछ नहीं है, बट 311 लीटर का बूट जो है ऑफर किया जाता है यहाँ पे। और ये जो बटन है ना, एक मेरे को थोड़ी बड़ा अजीब सी लगी कि इस बटन को अगर आप ये खुला भी है ना तो भी दबाते हैं ना तो बड़ी एक अजीब सी नॉइस, नॉइस तो नहीं कह सकता, अजीब सी साउंड आती रहती है। मतलब ऐसा लगता है जैसे फिजिकल कुछ बटन जो है ना प्रेस हो रहा है। शायद Hyundai वालों का ध्यान नहीं दिया, अदरवाइज़ ऐसी ऐसी बारीक चीज़ों पे Hyundai तो बहुत अच्छे से ध्यान दी जाती है। बाकी तो यहाँ पे आप देख सकते हो प्रोटेक्शन वगैरह दी हुई है, कोई कॉस्ट कटिंग वाली जैसी चीज़ें नहीं लगती। अगर एस्टा मॉडल की बात करूँ मैं, हरियाणा में लगभग दस लाख रुपए की ये आपको ऑन रोड पड़ती है, दस लाख बारह हज़ार, दस लाख ग्यारह हज़ार की कुछ पड़ती है, एरिया टू एरिया आपको वेरी करती है। बाकी बूट में और कुछ इसमें क्या है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे बात कर लेते हैं ज़रा साइड्स में, एक बार उठा के भी मैं कोशिश करता हूँ कि आपको नीचे की साइड दिखा सकूँ। और ये लो जी, यहाँ पे देखते हैं जो मैं आपको पहले बता रहा था कि कुछ टूल्स के साथ जो आपको एक्स एडिशनल टायर जो मिलता है ना, उसका जो साइज़ है ना वो one eighty five R fifteen है, मतलब पंद्रह इंच का टायर मिलता है। और बाकी जो मेन टायर थे वो आपके सारे सोलह इंच के टायर हैं। तो बाकी भैया सोलह इंच नहीं, बेसिकली जो उसकी रेडियस है वो आर सिक्सटीन मिलती है यहाँ पे। और स्टपनी में, स्टपनी के अलावा यहाँ पे बूट में दो आपको छोटे छोटे हुक मिल जाते हैं। और ज़्यादा बड़ी पन्नियाँ तो नहीं टंगाई जा सकती, छोटी मोटी कुछ सब्जियाँ या फिर हल्का फुल्का गिरने वाला सामान अगर आप टांगना चाहें इन पर तो वो टांग सकते हैं। बाकी पार्सल ट्रे की क्वालिटी भी ठीक ठाक है, इसमें कोई शिकायत का मौका हुंडई ने नहीं दिया है। चलिए जी, अब चलते हैं आगे की साइड और देख लेते हैं यहाँ पे क्या कुछ खास जो है ऑफ़र किया गया है। इस साइड अगर आप आएंगे तो सबसे पहले देखेंगे कि यहाँ पे एक ट्विटर ट्विटर आपको जो मिल जाता है, ये जो फिनिश्ड थोड़ा मैट तो नहीं कह सकता इसको मैं, लेकिन काफ़ी अच्छा जो है इसका लुक जो है दिया गया है, फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है। और यहाँ पे ओ आर वी एम के कंट्रोल्स हैं, साथ में आप जो बेसिकली विंडोज़ है उनके कंट्रोल आपको यहाँ दिए और लॉक अनलॉक करने के लिए भी यहाँ पे आपको ऑप्शन दिया हुआ है। जो ये हैंडल है बेसिकली डोर हैंडल का भी काम करता है और यहाँ पे आप कुछ चाबी या कुछ चीज़ रखना चाहते हो वो भी रख सकते हैं। काफ़ी इसकी फिनिशिंग जो है काफ़ी स्मूथ और हार्ड प्लास्टिक से बना हुई है। ये वाली चीज़ थोड़े डॉक्यूमेंट वगैरह आप रखना चाहो रख सकते हो और एक लीटर की बोतल जो है बड़े आराम से यहाँ पे फिट आ जाती है। अंदर की साइड देखेंगे, यहाँ पे सीट कुछ इस तरीके की सीट बन, ये जो सीट्स हैं वो देख सकते हैं। साइड सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा प्रोवाइड किया गया है। और यहाँ पे एक अलग सी आप देख सकते हो कि थोड़े डिज़ाइन वगैरह किया गया, मतलब बेसिकली जो फैब्रिक है उसमें डिज़ाइन है, अप एंड डाउन और आगे पीछे जो है इस सीट के एडजस्टमेंट जो है की जा सकती है। थ्री वे एडजस्टमेंट मैं बेसिकली कह सकता हूँ इसको। और यहाँ पे नॉर्मली जिन गाड़ियों में कोई ऑप्शन होता है वहाँ पे कोई इसमें बूट ओपनर वगैरह नहीं, क्योंकि इसका जो डीजल टैंक जो है बेसिकली वो इलेक्ट्रिक ही ओपन होता है। और यहाँ पे तीनों आप देख सकते हो पेडल्स, यहाँ पे लाइट्स के कंट्रोल कुछ कुछ दिए हुए हैं। और ये आप देख सकते हो कि यहाँ पे एयर का जो आउटलेट है वो, और इसको थोड़ा प्रेशर को भी आप कंट्रोल कर सकते हैं यहाँ पे, और लेफ्ट राइट मॉनिटर किया जा सकता है। इग्निशन स्विच यहाँ पे, और ये जो कंट्रोल्स हैं मैं आपको डिटेल में आगे दिखाता हूँ। इंटीरियर नो डाउट काफ़ी अच्छा लगता है और अप टू मार्केट है, जैसे मतलब पुरानी जो हुंडई थी उससे काफ़ी ज़्यादा अपडेट कर दिया गया है। स्टीयरिंग कुछ इस तरीके का दिखता है और थोड़ा स्पोर्टी सा भी लगता है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इस तरीके से कंट्रोल जो आपको दिए हुए हैं, स्टीरियो माउंटेड कुछ कुछ कंट्रोल्स हैं स्टीरियो के लिए। यहाँ पे कोई क्रूज़ कंट्रोल वगैरह जैसे यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिए गए, लेकिन मैं अगर बात करूँ तो इसमें चार बटन जो है फिजिकल बटन प्लस दो अप डाउन करने वाले बटन भी मिल जाते हैं। यहाँ पे इस साइड भी कुछ जो इंफोटेनमेंट सिस्टम या जो फ्रंट स्क्रीन है उसके कुछ कुछ ऑप्शन आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। और बटन्स की जो क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है और मतलब उसमें भैया हुंडई से कोई शिकायत नहीं की जा सकती, क्योंकि इन चीज़ों का हुंडई जो काफ़ी ध्यान रखती है। और इंटीरियर्स जो है नो डाउट प्रीमियम से लगते हैं, ऐसा लगता नहीं है कि आप आठ दस लाख रुपए की कोई गाड़ी ड्राइव कर रहे हो।
ये जो फिनिशिंग मतलब ओडी स्टाइल कुछ कुछ किया गया है यहाँ पे, आप देख सकते हैं। इधर भी सेम वही ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। ऊपर अगर हैंडल्स की बात की जाए तो यहाँ पे पैसेंजर हैंडल मिल जाता है, कोई जो कोट हैंगर वगैरह ऐसा कुछ ऑप्शन आपको नहीं मिलता है। जो रियर लाइट है वो ये वाली भी आपको मिल जाती है यहाँ पे, और केबिन लाइट जो है यहाँ पे आपको वैनिटी मिरर भी मिल जाता है और एयर बैग लिखा हुआ साफ साफ। या इस गाड़ी में आपको दो एयर बैग जो है मिल जाते हैं और यहाँ पे दो एडिशनल लाइट जो है आपको केबिन लाइट मिल जाती हैं। साथ में इसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिए जाते हैं कि आप इसको कैसे एडजस्ट करना चाहते हो, किस तरीके से फंक्शन करना चाहते हो। यहाँ बेसिकली आपके सनग्लासेस होल्डर और जहाँ पे आप अगर चश्मे रखना चाहो रख सकते हो। और इस साइड जो है आप डॉक्यूमेंट वगैरह कुछ रखना चाहो हल्का फुल्का, वो ऑप्शन आपको दिया हुआ है कि, और इसके अलावा कुछ वैनिटी मिरर जैसी चीज़ें यहाँ पे आपको नहीं मिलती हैं। और ये एक्सटेंड नहीं होते हैं, मतलब अगर होते तो शायद ज़्यादा अच्छा लगता है। आप देख सकते हो कि शीशे का जो इतना सारा पोर्शन है ना विंडो का, ये ब्लैंक रह जाता है। तो ये थोड़ा एक्सटेंड होता तो शायद ज़्यादा अच्छा होता। बाकी भैया और क्या रह गया यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा, एक सेकेंड, एक काम कर लेते हैं, ये साइड देख लेते हैं। यहाँ पे नॉर्मली जो होती है मारुति की गाड़ियाँ जो होती है या फिर इवन फोर्ड की गाड़ियों में भी आपने देखोगे पहले जो रोटेटर था वो रोटेट होता था ऊपर की साइड से, लेकिन यहाँ पे जो ये बीच वाला पार्ट देख रहे हैं ना, ये रोटेट हो रहा है ना कि, और इसको आप ऊपर या नीचे दोनों साइड से रोटेट कर सकते हो, जो काफ़ी मतलब प्रीमियम सा फील करवाता है। और यहाँ पे कुछ कुछ जो बेसिकली ये कंट्रोल जो है सारे वाइपर कंट्रोल लेफ्ट साइड में और राइट साइड में जो कंट्रोल मिलेंगे आपको वो लाइट्स वगैरह के कंट्रोल आपको मिल जाएंगे, वो भी हम ज़रा देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये है लाइट्स के कंट्रोल, इसको आप ऑटो पे भी रख सकते हो और या फिर लेफ्ट राइट वाले डिपर आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। और ये सेम बटन उसी तरीके के यहाँ पे जिनसे आप लाइट के जो फंक्शंस हैं वो सेट कर सकते हो, या फिर इसको आप किस तरीके की यूज़ करना चाहते हो, मतलब बेसिकली डीआरएल यूज़ करना चाहते हो या फिर ऑटो पे रखना चाहते हो या फिर आप मैनुअली आप अपने तरीके से इनको हेडलैम्प्स को यूज़ करना चाहते हो, तो वो इसमें कुछ कुछ फंक्शंस जो हैं दिए हुए हैं जिनको हम यूज़ किया जा सकता है। ये है भैया आठ इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम, और जिसकी पोजीशन जो काफ़ी थोड़ी मतलब ड्राइवर सेंट्रिक से लगती है, बट इसके जो बटन्स हैं ना वो भी आप देख सकते हैं एकदम मतलब अच्छे से बनाए गए हैं, ऐसा थोड़े अलग से लुक देते हैं। ऐसे जब आप इनको टच करते हो ना तो आपको फील होता है कि किसी अच्छी गाड़ी के जो बटन आप छू रहे हो। यहाँ पे यहाँ पे हज़ार लाइट ऑन करने का ऑप्शन है। यहाँ पे इसको मतलब बटन को जब प्रेस करते हैं ऐसा लगता नहीं इस बटन को प्रेस कर दिया गया, आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा, बड़ा ही सॉफ्ट सा टच है इसका। और यहाँ पे एसी के कंट्रोल्स हैं, आप एयर को सर्कुलेशन को चेंज कर सकते हैं यहाँ पे, फ़ैन स्पीड को, और साथ में कुछ कुछ जो मोड्स हैं बेसिकली मैनुअली जो चेंज किए जा सकते हैं यहाँ पे। और नीचे की साइड यहाँ पे देखेंगे आप अपना फ़ोन, दो फ़ोन बड़े आराम से यहाँ पे रखे जाएंगे, कोई चार्जिंग वगैरह की फैसिलिटी आपको इसमें नहीं मिलती है। ये ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट है, एक यूएसबी है और एक साथ में ये एक डमी यहाँ पे मिला हुआ है भैया। कुछ कल को आफ्टर मार्केट अगर आप कुछ करवाना चाहे तो करवा सकते हो, मुझे नहीं पता एस्टा में यहाँ पे क्या आता है, आप कमेंट करके बता सकते हैं। सिक्स स्पीड गियर बॉक्स आपको यहाँ पे मिलता है और इस तरीके से आप मतलब पुल करके आप जो फर्स्ट गियर या फिर जो सॉरी रिवर्स गियर है उसको इंगेज कर सकते हैं।
और गियर लीवर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और एकदम स्मूथ है। और ये देखो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लेदर का रैप आपको यहाँ पे मिल जाता है, जिससे कोई शिकायत नहीं की जा सकती। यहाँ पे दो ग्लास होल्डर आपको मिल जाते हैं और ये हैंड ब्रेक लीवर जो है आप देख सकते हो। बाकी भैया हैंड रेस्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है, जिसमें थोड़ा बहुत आप सामान रख सकते हो। और ये भी हेडरेस्ट वगैरह मैंने आपको दिखा दिए। चलिए जी, अब मैं आपको ज़रा फ्रंट वाले डिस्प्ले जो है इसकी, जब आप इसको स्टार्ट करते हो गाड़ी को तो कैसी डिस्प्ले आती है वो भी मैं आपको ज़रा दिखा देता हूँ। और इस जो डायल्स हैं बेसिकली इनको आप चेंज भी कर सकते हो। और सामने फ्रंट स्क्रीन पे आपको दो तीन तरह की इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है जिनको कंट्रोल किया जाता है। जैसे कि मतलब आप देख सकते हो कि राइड्स की जो आपकी प्रीवियस राइड है उसके जो पूरे पैरामीटर्स वगैरह दिखाता है, जिनको चेंज किया जा सकता है यहाँ वाले इस बटन से। इस बटन से आप देख सकते हो तीन तरह की अलग अलग इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाती है। और ट्रिप्स वगैरह हैं उनकी भी इन्फॉर्मेशन आपको यहीं से मिल जाती है, जिनको चेंज आप इस बटन से कर सकते हो कि मतलब प्रीवियस क्या ट्रिप रही है आपको, रिसेंट जो आपने ड्राइव किया और क्या इकोनॉमी वगैरह आप इस गाड़ी से ले रहे हैं। अभी आप देख सकते हो कि लगभग साढ़े इक्कीस की जो है फ्यूल इकोनॉमी आ रही है, जो कि मतलब कोई हाईवे नहीं ड्राइव किया मैंने इसको, बेसिकली गाँव में ही लोकल ड्राइव किया तो भी कंपनी जो क्लेम करती है वो 25 किलोमीटर पर लीटर का क्लेम करती है। भैया इक्कीस बाईस की गाड़ी जो आप ठीक ठाक से ड्राइव करेंगे तो बड़े आराम से ये आपको डीजल पे दे देगी, जो कि मैं मानता हूँ कि काफ़ी अच्छी इकोनॉमी कह सकता हूँ मैं। ये भैया इंफोटेनमेंट सिस्टम, ज़रा इसकी मैं ब्राइटनेस बढ़ा लेता हूँ पहले, फिर आपको दिखाता हूँ कि इस इंफोटेनमेंट में क्या कुछ खास है। और भैया इसमें लिखा भी होगा कि इस पर आप पंगे लेते हो ना तो गाड़ी जब खड़ी हो तभी पंगे लें, चलाते टाइम ज़्यादा इसमें खेलने की कोशिश ना करें। एक चीज़ और दिखानी थी मेरे को आपको, मेरे को याद आ गया एकदम से कि ये जो इग्निशन स्विच है ना, आप चाहे इसको घुमाते रहो गाड़ी आपकी स्टार्ट नहीं होगी। आप जब क्लच पे पैर रख देंगे ना पूरा, अब भैया माफ़ी चाहूँगा चप्पल पहन रखे हैं, ये कहूँ ड्राइव, मैं चप्पल पहन के ड्राइव नहीं कर रहा था, जुगनू मेरे साथ था, जुगनू ड्राइव कर रहा था, मैं तो बस भैया वीडियो बनाने के लिए बैठा हुआ था। तो जैसे ही आप क्लच को प्रेस करेंगे ना तभी ये गाड़ी स्टार्ट होती है, अदरवाइज ये गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। जो मतलब बेसिकली पुश बटन जो स्टार्ट गाड़ियाँ होती है वैसा कुछ ऑप्शन जो है इसमें दिया हुआ है, जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। अगर बच्चे वगैरह गाड़ी घुमा मतलब जो की है उसको घुमा भी देंगे तो भी जो है गाड़ी ये स्टार्ट नहीं होगी। यहाँ पे जो छः बटन दिए हुए हैं मैनुअली जिनको से आप चेंज कर सकते हो, फिजिकल बटन छः हैं और प्लस दो जो वॉल्यूम और ऑन ऑफ करने वाला जो बटन है इसमें मिल सकता है। साउंड के अलावा इसमें बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, मैं आपको एक बार थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ। आप इसको स्पीकर के जो साउंड है उसकी पोजीशनिंग सेट कर सकते हैं इससे। ये कुछ कुछ फीचर हैं। माफ़ी चाहूँगा आपको कि लाइट के रिफ्लेक्शन के कारण ज़्यादा कुछ शायद मैं अच्छे से नहीं दिखा पा रहा हूँ आपको। बाकी इक्वलाइज़र वाला, इक्वलाइज़र वगैरह सब कुछ इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं। और जो फ़ोन्स हैं, फ़ोन की आप साउंड कितना मेंटेन करना चाहते हैं कि अगर आपने फ़ोन कनेक्ट किया हुआ है, और सिस्टम के जो साउंड्स हैं उसकी वॉल्यूम वगैरह आप इस ऑडियो इंफोटेनमेंट सिस्टम से आप सेट कर सकते हैं। बाकी जो होम स्क्रीन है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं कि इसमें क्या क्या विजेट्स बेसिकली आपको चाहिए, उनको भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। ब्राइटनेस वगैरह आप ऑटो रखना चाहें ऑटो रख लीजिए, या फिर आप इसको मतलब डे लाइट या फिर नाइट के हिसाब से रखना चाहें तो रख सकते हैं।
और ज़्यादा इस पर पंगे लेते हैं तो ये आपको इन्फॉर्मेशन जो है, जब गाड़ी अगर स्टार्ट नहीं होगी ना तो ये आपको एक वार्निंग दिखा भी देगा कि भैया गाड़ी स्टार्ट कर लीजिए, ये बेसिकली आपकी बैटरी जो है उसको खा रहा है। तो इस तरीके के विजेट्स हैं होम स्क्रीन पर जो दिखते हैं, आप इनको चेंज करना चाहें तो अपनी ज़रूरत के हिसाब से चेंज भी कर सकते हैं। क्या कुछ जो देखना चाहें वो भी देख सकते हैं। ज़्यादा कुछ वेरिएशन तो नहीं मिलती, लेकिन हाँ टाइम टू टाइम अगर अपडेट आएंगे तो हो सकता है इसमें काफ़ी चीज़ें जो है देखने को मिल जाएंगी। और अब कर लेते हैं बात ज़रा होम स्क्रीन पे हम आ गए हैं तो इस वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि इसकी ऑडियो क्वालिटी कैसी है। हम कोशिश करूँगा आपको दिखाने की, बट उससे पहले जो मैं पहले बात कर रहा था कि इसकी जो पोजीशन है ना वो थोड़ा ड्राइवर साइड है, एकदम सेंटर में नहीं है, मतलब ड्राइवर के लिए ताकि ईजिली एक्सेस हो जाए। तो भैया एक काम कर लेते हैं, ज़रा पहले ऑडियो क्वालिटी चेक कर लेते हैं इसकी कैसी है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ऑडियो की क्वालिटी? ऑडियो क्वालिटी देखने के बाद ज़रा एक चीज़ मिसिंग थी, वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि भैया रियर कैमरा की क्वालिटी कैसी है। तो ये जो है रियर कैमरा ऑन हो रखा है, मैंने इसको ऑलवेज ऑन में रखा हुआ है। तो अगर आप ड्राइव करते टाइम भी इसको ऑन रखना चाहें तो भी रख सकते हैं, या फिर आप रिवर्स गियर जब इंगेज करते हैं तब भी आप इसको ऑन ऑटोमेटिकली जो है अपने आप ऑन रखना चाहें तो वो वाला ऑप्शन भी चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप अडप्टिव अडप्टिव जो गाइडलाइंस है वो भी आपको दिखाती है, जैसे जैसे आप स्टीयरिंग को रोटेट करते हैं। तो ये तो भैया काफ़ी अच्छी चीज़ है ही इसमें। और इस पर ना एक बार एक चीज़ साफ साफ लिखी भी हुई है कि भैया इस पर डिपेंडेंट ना रहें, अपनी सराउंडिंग्स को चेक कर लें गाड़ी को रिवर्स करते टाइम, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है कि भैया ये बेसिकली जो है ना एक आदत जो है ख़राब कर देता है। जो बंदे बदल बदल के गाड़ियाँ चलाते हैं ना उनके काम की ये चीज़ नहीं है। तो बाकी सबका अपना अपना ओपिनियन है भैया, जिनको थोड़ा सा बस कंफर्ट लेवल थोड़ा बढ़ जाता है, बाकी भैया इसकी डिपेंडेंसी ना हो तो ये अच्छी बात है। आप अच्छे ड्राइवर हैं तो आपको शायद इस चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बाकी ऑडियो के बारे में आपका क्या कहना है? आपको आ, मुझे तो ऐसा लगता है कि भैया इसमें किसी भी चीज़ के सुधार की ज़रूरत नहीं है, आप इसको कंटिन्यू कर सकते हो, कोई एक्स्ट्रा से स्पीकर या फिर कुछ भी मॉडिफिकेशन करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। डिसेंट सा एक साउंड आ रहा था और जो बेस वगैरह था वो भी काफ़ी अच्छा लगा। अब ये कॉपीराइट वाली दिक्कत है, अदरवाइज़ मैं आपको कोई नॉर्मल पंजाबी गाना सुनाता तो शायद आप ज़्यादा इस चीज़ को फील कर पाते। अदरवाइज़ भैया मैं कह रहा हूँ तो मेरी मान लो साउंड सिस्टम अच्छा है। चलिए जी पीछे की साइड चलते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे क्या कुछ हमें खास मिलता है। यहाँ पे बोतल होल्डर एक मिल जाता है और बाकी भी है मिरर के कंट्रोल यहाँ पे, और सेम जो है बटन इस तरीके से यहाँ पे ओपन करने के लिए गेट को मिल जाते हैं। और यहाँ पे पीछे की साइड जो कंफर्ट वगैरह वो डिसेंट सा कंफर्ट है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे कोई आर्म रेस्ट वगैरह आपको नहीं मिलते हैं, ना हेड रेस्ट अलग से मिलते हैं, जो सीट के अंदर ही बने हुए हैं वही वाली चीज़ें आपको मिल जाती हैं। और बाकी तो भैया यहाँ पे आप अगर देखना चाहें तो यहाँ पे दो जो है ब्लोअर आपको मिल जाते हैं, कोई एसी वगैरह यहाँ पे अलग से नहीं मिलते हैं। और ये आर्म रेस्ट की जो बेसिकली बैक साइड जो है इसको यूटिलाइज़ किया गया जो काफ़ी अच्छा है। और एक पर्स वगैरह या फिर छोटे मोटे कुछ डॉक्यूमेंट रखना चाहें तो वो इसमें रख सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ, ज़रा जुगनू को बुलाते हैं। जुगनू की जो हाइट है पाँच फीट नौ इंच है और ड्राइवर जो सीट है वो एडजस्ट की गई है पाँच फुट आठ इंच के बंदे के हिसाब से। जो पीछे का लेग स्पेस है वो कुछ इस इतना सा रहेगा और हेड स्पेस जो है वो आप देख सकते हैं कुछ इतना आपको मिलने वाला है। तो भैया छः फुट एक दो इंच वाले बंदे के लिए शायद थोड़ी पीछे दिक्कत हो सकती है। बाकी आप देख सकते हैं कि लगभग छः फीट का बंदा होगा तो कितना स्पेस जो आपके ऊपर बचने वाला है। और अगर आप गाड़ी की हाइट की अगर बात करें तो नॉर्मल सी आप देख सकते हैं कि इतनी कुछ हाइट है इस गाड़ी की। आप इसके बराबर अगर खड़े होते हैं तो भैया ज़्यादा ऊंची जो हाइट बेसिकली नहीं है, जो कि अच्छी बात है। एक ग्राउंड जो क्लियरेंस है वो डिसेंट है, बट मतलब आप सड़क से चिपकी हुई चलती है, जो ड्राइव करने में आपको मज़े आएंगे। और बाकी उम्मीद है दोस्तों मैंने वीडियो में सारे जो चीज़ें इंटीरियर एक्सटीरियर के पार्ट्स कवर कर दिए हैं। अगर आपकी कोई भी इन्फॉर्मेशन i20 के बारे में जानना चाहते हैं कमेंट कर सकते हैं। Thank you दोस्तों वीडियो को देखने के लिए, मिलते रहेंगे।